देश में आजकल 5G की बड़ी चर्चा है, लेकिन 5 में ये G क्या है और 4 के बजाय G के पहले 5 लग जाए तो क्या होगा? शॉर्ट में समझिए, झक्कास स्पीड मिलेगी। सरकार के मुताबिक 4G इंटरनेट से 10 गुना ज्यादा स्पीड वाला इंटरनेट मिलेगा। सबसे पहले क्या है 5G? 5G या फिफ्थ जनरेशन 4G से 5G लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन यानी LTE में एक अपग्रेड है। अब LTE क्या है? यूं समझ लीजिए कि हम मोबाइल के मामले में हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और नेटवर्क के एक हाईवे पर चले जा रहे हैं, जो इसमें तरक्की हो रही है उसे लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन मान लीजिए। 5G कितनी स्पीड देगा? 5G तीन बैंड में काम करता है, लो बैंड, मिड और हाई फ्रिक्वेंसी बैंड स्पेक्ट्रम। तीनों बैंड्स के अपने अपने काम हैं, फायदे और खामियां हैं। जो लो है वो 4G जैसी ही स्पीड देगा, मिड उससे ज़्यादा और हाई समझिए सबसे तेज। माना जा रहा है कि 5G कम से कम 20 Gbps की स्पीड देगा, लेकिन ये औसतन 100 Mbps से ज़्यादा की स्पीड देने वाला है। अब जानते हैं आम लोगों को कब तक मिल जाएगा 5G इंटरनेट। देखिए, कोई भी टेक्नोलॉजी आती है तो उसकी टेस्टिंग ज़रूरी है, फिर धीरे-धीरे हर शहर गांव तक वो पहुंच जाती है। टेलीकॉम डिपार्टमेंट के अनुसार 13 शहरों को 5G मिलने की संभावना है। इसमें अहमदाबाद, बेंगलुरु, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, गांधीनगर, गुरुग्राम, हैदराबाद, जामनगर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई और पुणे शामिल है। सरकारी नियम के अनुसार कंपनी स्पेक्ट्रम खरीदती है तो उसको 6 महीने से 1 साल के अंदर सर्विस शुरू करनी होती है। कई टेलीकॉम ऑपरेटर अपनी तैयारी पूरी कर चुके हैं। ऐसे में वह स्पेक्ट्रम खरीदने के 3 से 6 महीने के अंदर सर्विस शुरू कर सकते हैं। ऐसे में इस साल के आखिर तक 5G सर्विस मिलने की पूरी संभावना है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने तो कहा था कि 5G पूरी तरह से तैयार है। 2023 में मार्च के अंत तक इसे इस्तेमाल में लाया जा सकता है। अब जानते हैं 5G इंटरनेट का प्लान आम लोगों को कितने रुपए में पड़ने वाला है। 5G इंटरनेट प्लान की कीमतों को लेकर फिलहाल कोई स्पष्ट जानकारी तो नहीं है, लेकिन माना तो यही जा रहा है कि 4G प्लान की कीमतों से ये थोड़ा महंगा होगा। भारती एयरटेल के चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर रणदीप ने साल की शुरुआत में बताया था कि 5G के डेटा प्लान्स की कीमतें लगभग 4G की कीमतों की रेंज में ही होगी। वहीं वोडाफोन आइडिया जो इस वक्त कर्ज में है, वह अपनी आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखकर ही 5G की प्राइसिंग तय करेगी। 5G से भारत को क्या फायदा होगा? जाहिर है 5G की वजह से नेटवर्क कनेक्शन तो बढ़िया होगा ही, लेकिन इसके अलावा रियल टाइम में कई सारी जानकारियां साझा की जा सकेंगी।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा मिलेगा, यानी कि एआई। वैज्ञानिक ज़्यादा से ज़्यादा डेटा को मशीन में प्रोग्राम कर पाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कह चुके हैं कि 5G आने के बाद देश की आर्थिक स्थिति और बेहतर होगी। देश की शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था, कृषि, लॉजिस्टिक्स और इंफ्रास्ट्रक्चर में 5G का बड़ा योगदान रहेगा। ये तो हुई उम्मीदें, लेकिन एक सच ये भी है कि अभी हमारे देश में इंफ्रा ऐसा है कि कई बार कई जगहों पर 4G भी ठीक से नहीं चलता है। ऐसे में 5G को लेकर जो सपने दिखाए जा रहे हैं उसका साकार होना इस पर भी निर्भर करेगा कि इंफ्रा कितनी स्पीड से तैयार होता है।